टेक्निकल नॉलेज के लिए सब्सक्राइब करें और प्रेस करें बेल आइकन को ताकि सारी वीडियोस मिले आपको सबसे पहले। दोस्तों, क्या कभी आपने सोचा है कि आपका जो CPU है जिसमें आप सीधा सीधा पावर केबल कनेक्ट करते हो, जिसके अंदर कई सारी चीजें होती है, छोटे छोटे कंपोनेंट हो गए, आपके RAM हो गया, या फिर मैं बात करूं Processor या फिर SSD, graphic card, hard disk, optical drive, कई सारे कंपोनेंट होते हैं। अब एक चीज आपको पता है कि आपके घर में जो पावर होती है वो 240 वोल्ट के लगभग होती है। अब आप एक चीज सोचो, क्या आपके CPU में सीधा सीधा 240 वोल्ट का पावर जो है वो सप्लाई किया जाता है इन कंपोनेंट पे? मतलब जो आपका RAM है, जो Processor है, जो Hard Disk है, क्या उनमें सीधा सीधा 240 वोल्ट सप्लाई किया जाता है? अगर आप ऐसा सोचते हैं तो आप गलत है, क्योंकि अगर 240 वोल्ट जैसी पावर अगर इन छोटे कंपोनेंट पे सप्लाई की जाएगी तो आपका जो यहाँ पे CPU के कंपोनेंट है वो सीधा सीधा खराब हो जाएंगे, क्योंकि इतना हाई सप्लाई वो एक्सेप्ट नहीं करते हैं। अब यहाँ पे ऐसा कौन सा कंपोनेंट होता है जो इनमें एक लिमिटेड वे में पावर को सप्लाई करता है? तो वो जो कंपोनेंट है वो होता है SMPS। SMPS बहुत ही कॉमन माना जाता है, नॉर्मली आपको चीपेस्ट प्राइस में मार्केट में मिल भी जाएगा, लगभग 300, 400, 500 रुपए में आपको मिल जाता है। लेकिन आपके CPU में एक बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। देखिए, आपके CPU में सबसे मेन चीज क्या होती है? आपका Processor। अब वो Processor को सिर्फ 12 वोल्ट का पावर चाहिए होता है, मतलब 240 वोल्ट में से सिर्फ 12 वोल्ट का पावर चाहिए होता है। आपका मदरबोर्ड, उसे भी एक लिमिटेड पावर सप्लाई चाहिए होता है। इसी के बाद आपकी Hard Disk, उसे भी एक लिमिटेड पावर सप्लाई चाहिए होता है। तो यहाँ पे क्या होता है कि आपके CPU में जो डिफरेंट डिफरेंट कंपोनेंट होते हैं उनमें अलग-अलग हिसाब से अलग-अलग लेवल पे पावर सप्लाई किया जाता है और वो किया जाता है SMPS के बिहाफ पर। तो सिंपली भाषा में अगर मैं कहूं कि ये जो SMPS है, जिसका पूरा मतलब होता है switch mode power supply, switch mode power supply. Switch mode मतलब क्या हुआ कि अलग-अलग जगह पे अलग-अलग हिसाब से पावर सप्लाई करना, ठीक है। तो इसलिए इसको स्विच मोड बोलते हैं कि यहाँ पे मोड अलग है, यहाँ पे अलग सप्लाई करना है, यहाँ पे मोड अलग है, यहाँ पे अलग सप्लाई करना है। क्लियर हो रहा है कि SMPS क्या है? तो यहाँ पे आपका जो Processor है, आपका जो Hard Disk है, या फिर मैं बात करूं आपका ग्राफिक कार्ड है, आपका ऑप्टिकल ड्राइव है, आपका Processor है, RAM है, इन सभी में अलग-अलग लेवल पे पावर सप्लाई करने का काम करता है SMPS। इसीलिए SMPS बहुत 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 ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब इस SMPS के बारे में मैं आपको थोड़ा ब्रीफली बताता हूँ। नॉर्मली आपका ये SMPS कुछ इस तरीके का दिखाई देता है जिसमें कई सारी केबल्स होती हैं, जैसे कि आप देख पा रहे हैं। अब यहाँ पे जो सबसे मेन केबल होती है स्टार्टिंग की, वो होती है 24 पिन्स की, जो सीधा-सीधा आपके मदरबोर्ड में कनेक्ट होता है। इसके बाद यहाँ पे एक 4 नॉर्मली जो पिन होती है, कुछ CPU के मदरबोर्ड होते हैं उनमें 4 पिन्स का होता है और कुछ में 8 पिन्स एक्सेप्ट करता है।
ये जो होता है ये आपका लगता है बिल्कुल CPU के जो CPU फैन है उसके थोड़े से साइड में आपको स्लॉट मिल जाएगा और ये अप्लाई होता है आपके Processor के लिए। मतलब जो आपका Processor है उसको 12 वोल्ट का सप्लाई चाहिए होता है। तो इस पिन के थ्रू ये जो फोर पिन है या फिर मैं बात करूं एट पिन है, इनके थ्रू सिर्फ और सिर्फ वो जो लिमिटेड 12 वोल्ट का सप्लाई चाहिए होता है वो सप्लाई किया जाता है। इसके बाद आपका इसी SMPS में एक वायर होती है जिसको हम बोलते हैं साटा केबल, जो Hard Disk में पावर सप्लाई करने का काम करती है। इसी के साथ आपको यहाँ और भी पोर्ट्स मिल जाते हैं जिनकी मदद से आप नॉर्मली जो आपका ऑप्टिकल ड्राइव है या फिर मैं बात करूं और भी जो कंपोनेंट है, जैसे कि नॉर्मली आपका एसएसडी कार्ड है, उन सबको भी आप कनेक्ट कर पाते हो। नॉर्मली स्क्रीन पे हर एक पिन के बारे में मैंने यहाँ पे एक डेफिनेशन दे दी है जो कि आप देख पा रहे होंगे। तो SMPS कहने के लिए बहुत ही सिंपल टॉपिक है कि SMPS का जो डेफिनेशन है वो Switch Mode Power Supply है, लेकिन ब्रीफली अगर आप समझो तो SMPS बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, क्योंकि SMPS की वजह से ही आपके जितने भी कंपोनेंट है, मेन मेन जो कंपोनेंट है, जैसे Hard Disk हो गया, एसएसडी हो गया, आपका Processor है, RAM है, तो उन सब में जो पावर जितनी जरूरत है, जितनी बिजली की सप्लाई जरूरत है उतनी ही जाएगी, वो डिपेंड कर रही है इस SMPS के बिहाफ पे। इसी वजह से आपका सिस्टम सिक्योर रहता है। कई बार आपने नोटिस किया होगा कि पावर ज्यादा होती है, कम होती है, तो SMPS अपने हिसाब से मैनेज करता है। अगर सीधा सीधा आपके कंपोनेंट को उतना लोड पड़े तो आपके कंपोनेंट जाहिर सी बात है खराब हो जाएंगे, क्योंकि वो भी सेंसिटिव होते हैं इन मामलों में। सो आई होप कि ये जो SMPS से रिलेटेड जानकारी है ये आपको पसंद आई हो, अच्छी लगी हो वीडियो, प्लीज इसे लाइक करें, अपने दोस्तों के बीच में ज्यादा से ज्यादा शेयर करें, साथ ही एक छोटा सा कमेंट करके बताएं कि वीडियो आपको कैसा लगा। Thank you.